जम्मू कश्मीर को फिर से राज्य का दर्जा देने के बारे में बोलते हुए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने स्पष्ट किया है कि चुनाव के बाद राज्य का दर्जा बहाल कर दिया जाएगा। उन्होंने ये भी कहा कि जम्मू कश्मीर में मतदाता सूची बनाने की तैयारी की प्रक्रिया पूरी होने वाली है और निर्वाचन आयोग वहाँ चुनाव कराने पर निर्णय लेगा। एक समाचार एजेंसी को दिए गए साक्षात्कार में श्री शाह ने कहा कि 1950 से यह हमारे एजेंडे में था कि जम्मू कश्मीर से 370 को हटाना है। उन्होंने कहा कि इसे हटाए जाने के बाद राज्य में विकास कार्यों में तेजी आई है और आतंकवादी गतिविधियों में भी उल्लेखनीय रूप से कमी हुई है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने वामपंथी उग्रवाद पर यह भी कहा कि पिछले नौ वर्षों में बिहार और झारखंड से इसका लगभग सफाया कर दिया गया है। इसे सरकार की बड़ी उपलब्धि बताते हुए उन्होंने कहा कि 20 वर्षों में पहली बार स्थानीय लोगों और सुरक्षा कर्मियों की मृत्यु की घटनाएँ 100 से नीचे दर्ज की गई हैं। श्री शाह ने कहा कि केंद्र सरकार देश की सुरक्षा और आत्मनिर्भरता के क्षेत्र में विशेष प्रयास कर रही है।
अर्थतंत्र को विश्व में सबसे तेज गति से बढ़ने वाला अर्थतंत्र बनाना, भारत का गौरव समग्र विश्व के अंदर पहुँचाने का प्रयास और सफलतापूर्वक इसकी स्वीकृति आई है और देश के 60 करोड़ गरीब लोगों के जीवन स्तर को उठाने का आठ साल के अल्पकाल के अंदर जो प्रयास किया और हम उठाने में सफल भी हुए हैं। और ढेर सारी सिद्धियाँ, रेलवे में आमूलचूल परिवर्तन हो रहा है, अंतरिक्ष अंतरिक्ष के क्षेत्र में नई नीति बनकर आज हम अंतरिक्ष के क्षेत्र में भी लीडर बनने के लिए तैयारी कर रहे हैं। ड्रोन की पॉलिसी बनकर ड्रोन के क्षेत्र में भी हम आगे बढ़ रहे हैं। खदानों के क्षेत्र में भी बहुत सारी पॉलिसी हमने तय की है। इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के लिए मेक इन इंडिया को सफल बनाने के लिए भारत समग्र विश्व में उत्पादन का हब बने, इसके लिए ढेर सारी नीतियाँ बनाकर इनमें सफलतापूर्वक प्रयास किया है। भारत की डिफेंस के क्षेत्र में विदेश पर की निर्भरता को 30 प्रतिशत ये आठ साल के अंदर कम करना मैं मानता हूँ बहुत बड़ी सिद्धि है। वामपंथी उग्रवाद लगभग लगभग समाप्ति के आरे पर है।
Popular Front of India PFI के मुद्दे पर श्री शाह ने कहा कि सरकार ने इस पर सफलतापूर्वक प्रतिबंध लगा दिया है, क्योंकि इसके कारण देश में कट्टरपंथ फैल रहा था।